आज आपको बताएंगे कि ऐसी कौन सी माला है जिस पे आप जब करेंगे तो आपको प्राण प्रतिष्ठा की जरूरत नहीं पड़ेगी माला को संसकारित करने की जरूरत नहीं पड़ेगी आप रुगदाच की माला से जब करते हैं हमोमन जादातर जब रुद्राच की माला से ही होते हैं और जिस भी देवी देवता की हम साधना करते हैं, जिस भी पावर की हम साधना करते हैं, उसका आवाहन और प्रावर प्रतिष्ठा हम उस माला पर करते हैं, उसी को माला का संसकार कहा जाता है, तो जो सिव पद्धत में साधना करते हैं, रुद्राक्ष की माला से जब करते हैं बेटलो पध्धति वाले तुल्सी की माला पे जाप करते हैं आज हम आपको बताएंगे कि आप अगर यक्छडी साधना कर रहे हैं और अफसरा साधना कर रहे हैं तो आप ऐसी कौन सी माला का प्रियोग करें कि आपको प्राण प्रतिष्ठा और संसकार की जरूरत ना पड़े आप रुगदाच की माला का प्रियोग करेंगे तो आपको प्राण प्रतिष्ठा की जरूरत पड़ेगी आप मोतियों की माला, मड़ी की माला, मड़ी जो होती है साध्य के जरूरतन जो होते हैं पठरों की माला का प्रियोग करेंगे तो आपको संस्कार की जरूरत पड़ेगी किसी भी साधенная में जो Ещеी से संबंदित जो अफसरा से संबंदित जो भूत प्रेत और पिसाचों से संबंधित है अगर आप अस्फटिक की माला से जाब करें तो आपको प्राण प्रतिष्ठा की जरूरत नहीं है अस्फटिक की माला पर संसकार करने की जरूरत नहीं होती है तो आप अस्फटिक की माला से यह चुड़ी की शादना करिये पिसास पिसाचनी की शादना कर सकते है तो आपको संस्कार करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ लाल या पीले रंग का टीका आपको सुमेरू पर लगा देना है और एक माला गड़ेश जी का जबके, आपको उस माला से आप जबकाश कर सकते हैं चैनल के लाल रंग के बटन को दबा करके सब्सक्राइब करिए काडिक्रम को लाइक करिए